एवरीवन, हम पढ़ रहे हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म और इकोनॉमिक रिफॉर्म की जो पॉलिसी है जिसे एलपीजी पॉलिसी बोलते हैं, उसमें हमने आपको लिबराइजेशन पढ़ा चुका हूं। अब मैं बात करने जा रहा हूं privatization की। जब इकोनॉमिक रिफॉर्म अडॉप्ट किया गया तो उस टाइम डोमिनेंट पोजीशन में पब्लिक सेक्टर था, लेकिन वो पब्लिक सेक्टर इतने डेफिसिट में थे, इतने घाटे में चल रहे थे और इतने इनएफिशिएंट वर्कर थे, इफिशिएंसी नहीं थी, प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी बेटर नहीं थी, बहुत सारी प्रॉब्लम थी। तो इस केस में जब इकोनॉमिक सिचुएशन हमारी ख़राब हो गई, क्राइसिस आया, तो उस क्राइसिस में हमने अगर दूसरी कंट्री से हमने फंड बारो किया तो उन्होंने बोला कि आपको एस करना पड़ेगा, स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम, यानी कि आपको जो नॉर्म्स हैं चेंज करने पड़ेंगे। तो हमने उसको लिबरलाइजेशन में देखा कि नॉर्म चेंज किया। अब दूसरा स्टेप था कि आपको स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम में या सीपी में, में आपको privatization करने की बात कहता हूँ। अगर आप privatization करते हैं इससे क्या होगा, इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या है, इसके नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट उस टाइम क्या गिनाया गया, यानी कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या था, और privatization करने के लिए कौन से स्टेप लेने पड़े और सरकार कौन से स्टेप लिया हुआ है, करंट में कौन कौन से स्टेप ले रही है आप देख ही रहे हैं, हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन आपको बताना चाहता हूँ उस टाइम की सिचुएशन जो थी, उस टाइम की सिचुएशन को ध्यान रख करके क्यों ऐसा किया गया और उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस निकले और अभी क्या निकल रहा है आप खुद विश्लेषण करेंगे। सबसे बड़ी बात यह क्लास की आपको ये मुझे बताना है कि जो एलपीजी पॉलिसी थी वो बेसिकली स्ट्रक्चरल चेंजेस की बात करती है और उसमें बहुत सारा चेंज किया गया। तो हम आप स्टेप बाय स्टेप दिखा सकते हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि ये होता क्या है। तो होता यह है कि privatization कैसे लाया जाएगा, इसके प्रोसेस क्या है क्लास। इसकी प्रोसेस ये है कि बाय डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि ऑलरेडी कोई कंपनी, जैसे आप बी एस एन एल की बात करें कि घाटे में चल रही है, तो सरकार क्या करती है, इसको पूरी तरह से प्राइवेट सेक्टर को बेच देती है, तो ये डिसइन्वेस्टमेंट हो गया। मतलब ऑलरेडी जो वर्किंग है अंडरटेकिंग, गवर्नमेंट अंडरटेकिंग में जो कंपनीज है उसको क्या करती है, सेल कर देती है। ठीक है। दूसरा होता class by withdrawal of government ownership and management of public sector companies. जो पब्लिक सेक्टर की कंपनीज हैं, जैसे मान लो ओ एन जी सी है, भेल है, बहुत सारी कंपनियां अभी भी हैं, ठीक है, तो महानवरत्न नवरत्न आपने सुना होगा, तो इन कंपनियों में जो ओनरशिप है टोटली वो गवर्नमेंट की है। अगर इस गवर्नमेंट के ओनरशिप में अगर इसमें प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करके कुछ शेयर्स प्राइवेट कंपनी को बेच देती है और उनको इन्वॉल्व कर लेती है, तो वो कहा जाता है कि भैया गवर्नमेंट ओनरशिप विड्रॉल कर रही है, धीरे धीरे प्राइवेट सेक्टर को ओपन कर रही है।
ठीक है, अभी गवर्नमेंट सेक्टर में अंडर कितनी कंपनियाँ हैं? मात्र तीन है, जैसे मतलब तीन सेक्टर है जो अभी बचे हुए हैं। बाकी लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट फाइव सेक्टर है जहाँ पर लाइसेंस रेगुलेशन रिक्वायरमेंट है। तो जो इंडस्ट्री घाटे में जा रही है उसको क्या करते हैं क्लास, ओनरशिप को चेंज कर देती है, यानी कि विड्रॉल कर लेती है, यानी कि प्राइवेट के हाथों में दे देती है, तो वो क्या हो जाता है क्लास, privatization सिचुएशन हो जाती है। ठीक है, धीरे धीरे बात चली रही है, आप लोग सुन रहे हैं, ये बहुत बड़ा इशूज़ है इस टाइम privatization का, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ का, लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं या रिजेक्ट कर रहे हैं, लोग इस पर बड़ा विरोध कर रहे हैं, इसके पीछे रीजन क्या है वो आप सब समझ सकते हैं। ठीक है, लेकिन हमारा जो मेन टास्क था पढ़ाने का यहाँ पर ये कहना है क्लास की ये सिचुएशन होती है कि प्राइवेट कैसे किया जाता है, privatization की हम बात कर रहे हैं। सरकार privatization करने के लिए तीन कई तरह के फॉर्म होते हैं, किस प्रोसेस में करती है। तो क्लास देखो, मैंने बताया कि denationalisation of the state, denationalisation. तो जब हम डीनेशनलाइजेशन की बात करते हैं क्लास, तो इसका मतलब होता है कि स्ट्रेटजिक सेल, ओके। दूसरा होता है पार्शियल privatization, जिसे हम पार्शियल सेल करते हैं, यानी कि इसमें तो पूरी तरह से कंपनी सेल कर दी जाती है, ओके, लेकिन इसमें क्या होता है कि पार्शियली सेल करते हैं, दस परसेंट या बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट सेल कर दिया जाता है। अगर मैं बात करूं आपसे, चलो बताओ, एस बी आई है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, तो एस बी आई में गवर्नमेंट का कितना है, फोर्टी फिफ्टी वन परसेंट पार्टिसिपेट, बाकी कितना है प्राइवेट सेक्टर का है। तो मतलब इस तरह से कैपिटल जो होती है वो प्राइवेट और पब्लिक की दोनों की लगी होती है। ठीक है, तो जब गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ शेयर्स पार्शली जो है प्राइवेट को बेच देती है और उसको इन्वॉल्व कर लेती है अपने साथ, तो क्या होता है, उसे पार्शली सेल बोलते हैं। डेफिसिट privatization का मतलब होता है, ये इसे टोकन privatization बोला जाता है क्लास। तो डेफिसिट फाइनेंसिंग या डेफिसिट फाइनेंसिंग आपने सुना होगा। तो गवर्नमेंट जब घाटे में चली जाती है, ध्यान समझना, तो डेफिसिट फाइनेंसिंग में आपको पढ़ाया था कि जब गवर्नमेंट घाटे में चली जाती है तो वो नई मनी क्रिएट करने के लिए नई मदद छापती है या अपने एसेट्स को सेल कर देती है। ठीक है, तो इसी तरह से अगर जो इंडस्ट्री घाटे में जा रही है, जैसे बी एस एन एल घाटे में जा रही है या अभी कई कंपनियां और घाटे में चल रही हैं, तो सरकार उसको पूरी तरह से सेल कर दे तो बोला जाएगा टोकन privatization. ठीक है, ये बात आपकी क्लियर हुई, ओके। लेकिन सबसे बड़ा एक टास्क हमारे पास क्लास ये है कि ये तो प्रोसेस है कि कैसे प्राइवेट, प्राइवेट लाया जा रहा है, इन्वॉल्व किया जा रहा है गवर्नमेंट सेक्टर में, लेकिन इसके पीछे लॉजिक क्या दिया जाता है कि हम इसको प्राइवेट क्यों कर रहे हैं, या उस टाइम के इसके privatization करने की रिक्वायरमेंट क्यों थी, what is the objective of privatization, 1991 में privatization क्यों लाया गया, क्योंकि उस टाइम की सिचुएशन ही ऐसी हो गई थी। ठीक है, तो धीरे धीरे क्या किया, उसका क्या क्यों, क्यों लाया गया, तो इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या क्लास। तो पहला ऑब्जेक्टिव ये है कि भैया फाइनेंशियल सिचुएशन हमारी इंप्रूव होगी, ठीक है, क्योंकि देखो हमारे पास उस टाइम क्या था, कैपिटल नहीं था हमारे पास, हमारे पास कैपिटल फॉर्मेशन कम होता, सेविंग रेट कम हो गया था हमारा, हमारे पास इंपोर्ट्स भी बहुत ज़्यादा थे, इंपोर्ट सब्सटेंस कम था, हमारा एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा था, तो सिचुएशन में तो उस टाइम हमें फंड की रिक्वायरमेंट थी। तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, ठीक है, सिचुएशन इतनी ख़राब हो गई थी कि हमें उसको इम्प्रूव करने करने के लिए हमें कैपिटल चाहिए था। तो सरकार ने बोला कि हमें कैपिटल कैसे मिलेगी। अभी भी सरकार वही कर रही है, सरकार जब घाटे में जाती है तो उस घाटे को पूरा करने के लिए सरकार क्या कर रही है, गवर्नमेंट एसेट्स को सेल करके घाटे को पूरा करके दिखा रही है। वो आपका अलग टास्क है, मैं उस पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, मैं अब बताना चाहता हूँ आपको। तो ये फाइनेंशियल सिचुएशन अगर ख़राब हो जाती है तो क्या कर रहा है, इसको इम्प्रूवमेंट करने के लिए एक ही तरीका है। अब आप बोलेंगे सर कि जैसे मान लीजिए मेरे पिताजी ने कुछ बना के रखे हैं, कोई घर वगैरह, और मेरी फाइनेंशियल सिचुएशन ख़राब हो जाए तो मैं क्या करूँगा, मैं अपने हाउस को बेच दूंगा, अपने खेत को बेच दूंगा, यही होता था। तो सरकार भी कुछ ऐसे चीज़, लेकिन बेचना वहाँ पर है जो उसकी अन अनप्रोडक्टिव है, अनुपजाऊ है, लेकिन यहाँ तो कुछ अलग ही हो रहा है। तो हम ये कहना चाहते हैं कि जो फाइनेंशियल सिचुएशन है इसको ठीक करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको इम्प्रूवमेंट करने के लिए हम प्राइवेट की बात कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा, अब बोलोगे सर प्राइवेट करने से कैसे फाइनेंशियल सिचुएशन इंक्रीज होती है। इससे क्या होता है कि अगर सपोज that मैं आपको कुछ शेयर्स बेच देता हूँ तो मेरे पास क्या आएगा, फंड आएगा, और उस फंड को हम एक इन्वेस्टमेंट फंड कोर्स बना करके जो कुछ करके उसको हम आगे क्या करेंगे, फर्दर यूज़ करेंगे पॉवर्टी के लिए, प्रोग्राम के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए, पेंशन योजना है, पॉवर्टी योजना है, वाटर सप्लाई, मतलब गवर्नमेंट जो है सोशल वेलफेयर पे खर्चा करेगी जो इन्वेस्टमेंट करने से पैसा आएगा। इसीलिए डिसइन्वेस्टमेंट फंड कोर्स बनाया गया 1996 में, सुना होगा आपने, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि डिसइन्वेस्टमेंट फंड कहाँ से आएगा, सेल करने से आएगा। तो बोला कि सिचुएशन को इम्प्रूव करने के लिए हमें privatization करना जरूरी है। दूसरा क्या है, reduce the workload of the public sector. तीसरा एक रीजन दिया गया कि पब्लिक सेक्टर का वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, एफिशिएंसी कम है, प्रोडक्टिविटी कम है, क्योंकि उसको पब्लिक सेक्टर का ज़्यादा है, तो कुछ पार्ट जो है प्राइवेट कंपनियों को दिया जाए जाए, इससे हमारा वर्कलोड कम हो जाएगा। तीसरा, raise the fund from disinvestment, इससे क्या होगा, हमारे पास फंड बढ़ेगा। तीसरा दिया गया कि increase the efficiency of the government and organisation. Already जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन थे वो काम ढंग से नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि वहाँ पर कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट होता था लॉन्ग टर्म चलता था। आपने देखा होगा अभी भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट दस दस बीस साल लग जाते हैं एक, ठीक है, बनने में। तो क्या उससे क्या हुआ कि कॉस्ट तो बढ़ती जा रही है लेकिन प्रोडक्शन आउटपुट मार्केट में नहीं आ रहा है, तो सप्लाई नहीं हो रही है, तो डिमांड बढ़ती जा रही है मार्केट में। तो सिचुएशन क्या होती थी कि इन्फ्लेशन ही आ जाती थी। तो अगर गवर्नमेंट सेक्टर घाटे में जाता था, इससे इस सिचुएशन को रोकने के लिए, उसकी एफिशिएंसी इंक्रीज करने के लिए क्या होगा, जब हम प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करेंगे तो private sector is profit motive, government sector is social motive. तो सोशल वेलफेयर इस काम प्राइवेट का होता है।
सोशल वेलफेयर गवर्नमेंट का काम होता है। जो प्राइवेट सेक्टर होता है उसका तो प्रॉफिट मोटिव है, तो प्राइवेट को इन्वॉल्व करेंगे तो वो अपनी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाने के लिए एफिशिएंसी को बढ़ाएगा, प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने की चाहेगा, आउटपुट लाना चाहेगा, तो इससे क्या होगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी। सरकार का उस टाइम का ये लॉजिक था, क्योंकि जो इंस्टीट्यूशन आप बिल्कुल घाटे में चल रहे हैं, डेट चल रहे हैं, उसको या तो सेल कर दीजिए, डिसइन्वेस्टमेंट कर दीजिए, उससे क्या होगा, आपका एफिशिएंसी भी बढ़ेगी। बात समझ में आई? ओके। तीसरा, improvement goods and services of consumer. Consumer को जो गुड्स सर्विसेज बेटर मिल रही थी, नहीं मिल पा रही थी, उससे क्या होगा, जब प्राइवेट सेक्टर आएगा तो कंपटीशन इन्हांस होगा, और जब मार्केट में कंपटीशन इन्हांस होता है तो गुड्स एंड सर्विसेज बेटर होती हैं, तो एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट आएगा। और increase of F D I, foreign direct investment, जब बाहर की कंट्री हमारे कंट्री की किसी कंप आके इन्वेस्टमेंट करती है तो एफ डी आई बोलते हैं। ऑलरेडी जैसे हमारी कंट्री अरसल है, अरसल कंपनी को यहाँ की मित्तल कंपनी खरीद लिया तो क्या हो गया, अरसल मित्तल कंपनी बन गई। तो कहने मतलब जैसे बड़ी विदेशी कंपनी हमारे कंट्री में आकर के हमारे किसी ब्रांच को सेटअप करती है तो एफडीआई होता है। जब ऑलरेडी वर्किंग इंस्टीट्यूशन में जब परचेज उसका शेयर को खरीद देती है तो उसे हम एफडीआई, अ, क्या बोलते हैं, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। तो पोर्टफोलियो आने से भी हमारी कंट्री में पैसा आता है, यानी कि एम एन सीज हमारी कंट्री में आती हैं। और एम एन सीज आती हैं तो उससे हमारा एक लॉजिक दिया जाता है कि वो उनके पास फंड होता है, उनके पास बेटर मैनेजमेंट होता है, बेटर टेक्नोलॉजी होती है। उससे क्या होगा कि लर्निंग बाय डूइंग से धीरे धीरे अपनी कंट्री खुद इन्वॉल्व होगी, सीखेगी और उसका प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, मतलब पॉजिटिव इंडिकेटर मिलता है, ठीक है, एफडीआई आने से। तो एफडीआई का जो इम्पैक्ट है या, अ, अ, डिसइन्वेस्टमेंट का जो इम्पैक्ट है, पब्लिक सेक्टर का कंपनीज में क्या, अ, वर्कलोड बढ़ेगा घटेगा, इससे क्या इम्पैक्ट रहा है। तो बेसिकली कहने का मतलब है कि अगर हम ये प्रोसेस अडॉप्ट करते हैं तो इस इन चीज़ों को अडॉप्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। अगर ये प्रोसेस स्टार्ट करेंगे तो हमारा ये ऑब्जेक्टिव पूरा होगा और इससे हमारा एनवायरनमेंट बेटर होगा, प्रोडक्शन बेटर होगा, सब कुछ एम्प्लॉयमेंट भी बेटर होगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बढ़ेगा, सब कुछ बेटर होगा। तो उस टाइम की रिक्वायरमेंट थी कि भैया privatization किया जाए, लेकिन आज इसका विरोध हो रहा है, मतलब रीजन हो रहा है कि कोई नहीं चाहता है, क्योंकि धीरे धीरे क्या होगा कि एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन खत्म हो जा रही है, बहुत सारी चीज़ें आ रही है, बहुत सारा क्राइसिस आ रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारी इंडिया डोमेस्टिक इकोनॉमी है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, अनस्किल्ड यहाँ पर ज़्यादा है, बड़ी बड़ी एम एन सीज आएंगी तो क्या होगा कि एम्प्लॉयमेंट बहुत सारे। तो हम इसको अगर एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो पॉजिटिव और निगेटिव प्राइवेट के अलग से बात है, लेकिन उस टाइम की सिचुएशन क्या थी हम आपको ये बता रहे हैं बेटा जी। बात क्लियर हुआ। दूसरा देखते हैं कि सरकार ने privatization के लिए उस टाइम क्या क्या किया। तो क्या करती है, तो Construction of the public sector. सरकार ने 1991 की इंडस्ट्रियल पॉलिसी में क्या-क्या किया हुआ है आपको बता चुका हूँ, क्योंकि सरकार ने पब्लिक सेक्टर के रोल को धीरे-धीरे कम किया है। करंट में ओनली 3 सेक्टर्स पब्लिक सेक्टर में अंडरटेकिंग है, बाकी सब प्राइवेट कर दिया। धीरे-धीरे वो भी कर रहे हैं। कहा जाता है कि रेलवे को भी प्राइवेट करने की बात चल रही है। बहुत सारे जो बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म हैं वो प्राइवेट सेक्टर के हाथों में दे दिए गए हैं। बहुत सारी ट्रेनें हैं, तेजस वगैरह का नाम सुना होगा, अब वो सब प्राइवेट चल रही हैं। तो धीरे-धीरे हो सकता है कि इस सेक्टर को भी इन्वॉल्व किया जाए, लेकिन बहुत बड़ा लार्ज सेक्टर है ये, और ये बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है, बहुत चीज़ें डिपेंड होती हैं। तो ये सरकार की पॉलिसी पे डिपेंड करता है। लेकिन मेरा ये कहने का मतलब है कि इससे क्या होगा कि privatization की प्रोसेस में गवर्नमेंट सेक्टर के रोल को कम किया जाता है। 1991 से लेकर अब तक बहुत कम किया गया है और आप सिचुएशन देख ही रहे हैं। दूसरा, selling the share of public enterprises. Government क्या कर रही है, पब्लिक सेक्टर के इंटरप्राइजेस को सेल कर रही है शेयर्स को, ठीक है। तीसरा, disinvestment of goods and shares capitals undertaking. तो basically selling of the private sector, public sector का रोल कम कर रही है, डिसइन्वेस्टमेंट कर रही है, शेयर्स को सेल कर दे रही है, प्राइवेट सेक्टर के हाथों में दे रही है। ये प्रोसेस गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किया हुआ है। इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा आप खुद से समझ सकते हैं। तो अभी तो फिलहाल आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिखेंगे तो आप लिखेंगे कि ठीक है, इसका पॉजिटिव निगेटिव इम्पैक्ट दोनों है, लेकिन बेटर मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे क्लास, आपको एग्जाम में क्या लिखना है, privatization होता क्या है, उसका प्रोसेस क्या होता है, privatization के पार्ट्स क्या होते हैं, privatization की ऑब्जेक्ट नीड क्यों थी, रिक्वायरमेंट क्यों थी उस टाइम, और उसका, उसके लिए क्या स्टेप लगाया गया और उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो मैं जो समझाना चाहता हूँ शायद समझ गए होंगे। तो हमने एलपीजी पॉलिसी में लिबराइजेशन पढ़ा, उसका ऑब्जेक्टिव, उसका प्रॉब्लम, उसको क्या प्रोसेस थी, उसका इम्पैक्ट पढ़ा। फिर आपको मैंने privatization कराया, इसमें सारा कुछ रहा। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा बचता है सिर्फ एक टॉपिक क्लास, वो है ग्लोबलाइजेशन। अब ग्लोबलाइजेशन क्या है उसका सारी स्टेप उसी तरह से इसमें भी पढ़ेंगे। पहले आप इसको नोट कर लीजिए, फिर हम उसको स्टार्ट कराते हैं, ठीक है। Thank you.